नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आप सभी का स्वागत है। बच्चों, आज हम लोग कक्षा नौ के विज्ञान विषय के अंतर्गत कार्य तथा ऊर्जा नामक पाठ से ऊर्जा के विषय में अध्ययन करेंगे और जानेंगे कि ऊर्जा किसे कहते हैं, ऊर्जा क्या है, यह हमारे काम कैसे आती है, ऊर्जा का क्या क्या प्रकार है, ऊर्जा के क्या उपयोग हैं। तो आइए चलते हैं और ये जानते हैं, जानने का प्रयास करते हैं कि ऊर्जा किसे कहते हैं। बच्चों, आप सुबह जब उठते हैं तो उठने के बाद आप अपने दैनिक जीवन के सारे कार्यों को करते हैं और दैनिक जीवन के सारे कार्यों को करने के साथ साथ आप देखते होंगे कभी आप बहुत तेज़ किसी काम की आवश्यकता है तो उसको जल्दी से सम, से समाप्त करते हैं, उसके लिए बहुत अधिक प्रयास करते हैं। कभी कभी आप किसी कार्य को धीरे धीरे करते हैं। जैसे कि एक उदाहरण हम ले लें अगर कि अगर आपको दौड़ना है तो आप धीरे धीरे भी दौड़ते हैं, तेज़ तेज़ भी दौड़ते हैं और दौड़ते चलते हैं, फिर पैदल भी चलते हैं। तो इन सारे काम में और पढ़ाई करते हैं, स्कूल जाते हैं, खाना खाते हैं। आप देखेंगे कि दिन भर हम काम कर रहे हैं। आप पाएंगे कि जब दिन भर हम काम करते हैं, जब हम कभी बहुत ज़्यादा खेल लेते हैं या बहुत ज़्यादा पढ़ लेते हैं तो हम थक जाते हैं। तो आप देखेंगे हम थकते क्यों हैं? आपने सुना होगा मम्मी पापा से या बड़े अपने बड़ों से या डॉक्टर से भी या शिक्षक आपके बताए होंगे कि जब हमारे शरीर में ऊर्जा की कमी हो जाती है तो हम थक जाते हैं। तो यहाँ ऊर्जा एक शब्द वो प्रयोग करते हैं कि ऊर्जा की कमी होना, यानी जब ऊर्जा हमारे शरीर में रहती है तो हम उस हिसाब से काम कर ले जाते हैं और जब ऊर्जा का अभाव या कमी होती है तो हम थकने लगते हैं। तो आखिर ये ऊर्जा है क्या? बच्चों, अभी आपने देखा कि हम बहुत सारे कार्य करते हैं, ऊर्जा की कमी से थक जाते हैं और जब ऊर्जावान होते हैं, यानी हमें जब ऊर्जा होती है तो हम कार्य को सही तरीके से करते हैं। यानी कार्य करने की जो क्षमता है, आप देखेंगे ऊर्जा के रहने और न रहने से प्रभावित होती है। यानी कोई भी व्यक्ति है या कोई वस्तु है, मशीन है, तो वह अपने अंदर जितनी ऊर्जा है उस ऊर्जा के अनुसार कार्य करती है। कितनी कार्य किया इसको हम ज्ञात कर सकते हैं। यानी कार्य करने की जो उसकी क्षमता है वो वो उसमें उपस्थित ऊर्जा की मात्रा के बराबर होगी। जितनी ऊर्जा होगी उतनी ही वो कार्य करेगी। आइए इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। अब देखें आपके स्क्रीन पे जो दो चित्र दिखाए जा रहे हैं उसमें एक व्यक्ति दौड़ रहा है और एक में आप देखेंगे तो व्यायाम किया जा रहा है। तो दौड़ने की अगर हम बात करें तो हम कब तक दौड़ सकते हैं एक साथ एक गति से? आप पाएंगे कुछ दूर दौड़ेंगे फिर थोड़ा थकान होने लगता है, यानी ऊर्जा की कमी होने लगती है। फिर हम आगे बढ़ते हैं और दौड़ते हैं, नियमित लोग दौड़ते हैं, ऐसे ही कसरत भी देखें तो नियमित लोग करते हैं। तो हम किसी भी एक काम को एक निश्चित मात्रा तक करते हैं और यह निश्चित मात्रा हमारी ऊर्जा की मात्रा होती है। जितना हमें ऊर्जा होती है उस कार्य को करने की, उतना ही हम उस कार्य को संपादित करते हैं करते हैं। आगे एक दूसरा और उदाहरण लेते हैं।
आप देखें पहले वाले चित्र में क्या दिखाई दे रहा है कि बच्चे हैं, एक पार्क है, उसमें बच्चे खेल रहे हैं, सभी बच्चे खेल रहे हैं और खेलते खेलते आप आएंगे थक गए तो घर वापस आते हैं। तो जैसे ही आप थकें यानी कि आप में ऊर्जा का की कमी होने लगी, अब उस कार्य में उस कार्य को उस तरह से करने के लिए जो ऊर्जा होनी चाहिए वह आपके पास नहीं रही, ऊर्जा का अभाव होने लगा। ऐसे ही दूसरे चित्र में देखें, एक व्यक्ति भारी सा पत्थर उठाता है और उठा करके उसको दूसरे जगह पे रखता है। अब इस कार्य को करने के लिए बहुत उसको बल की आवश्यकता होगी या यूँ कहें कि बहुत मात्रा में ऊर्जा की आवश्यकता होगी। तो जैसी ऊर्जा मिलेगी उसको बच्चों वो उसी प्रकार से कार्य करेगा। अब उसके अंदर इतनी ऊर्जा थी, उसने उस पत्थर को उठाया और ला करके जहाँ रखना था वहाँ पे उसने उसे रख दिया। तो उसको उसने जब उस पत्थर को उस पर रखा तो आप देखें इसके पीछे ऊर्जा है। अगर थका हुआ व्यक्ति होगा यानी कि जब ऊर्जा की कमी होगी तो उस कार्य को नहीं कर पाएगा। ऐसे जब आप पढ़ाई करने बैठते हैं तो पढ़ते पढ़ते जब आधा घंटा एक घंटा हो जाता है तो आपको लगता है थक गए, जबकि आप कोई भाग दौड़ आपने नहीं किया है। यहाँ भी आप थकान का अनुभव करते हैं, यानी जो मानसिक शक्ति थी जो आप, आप केंद्रित करके पढ़ाई कर रहे थे उसमें अब थकान आने लगी, यानी ऊर्जा का ह्रास होने लगा। फिर आप उठते हैं, कुछ देर कुछ खा पी लेते हैं, पुनः ऊर्जावान होते हैं और उस कार्य में लग जाते हैं। यानी जितनी ऊर्जा थी आपके पास उसका प्रयोग आपने कार्य को करने में लगाया, यानी कार्य करने की जो क्षमता है वही ऊर्जा है, या यूँ कहें कि जिसमें जितनी ऊर्जा है वह उतना कार्य करेगा। आइए आपके सामने एक स्क्रीन पे और देख लेते हैं उदाहरण के साथ कि ऊर्जा किसे कहते हैं। अब यहाँ देखें परिभाषा है कि ऊर्जा किसे कहते हैं। इस परिभाषा से बच्चों स्पष्ट हो जाएगा कि ऊर्जा आखिर है क्या। इसमें लिखा है कि किसी वस्तु में कार्य करने की क्षमता को उस वस्तु की ऊर्जा कहते हैं या वस्तु में निहित ऊर्जा कहते हैं। वस्तु में जितनी ऊर्जा होगी उतना ही कार्य करने की क्षमता होगी और इसका मात्रक जूल होता है। यानी ऊर्जा को मापेंगे कितनी ऊर्जा है इसमें तो इसे जूल कहते हैं। जैसे बच्चों एक उदाहरण लेते हैं, आपने सुना होगा कि लोग कहते हैं कि हमारे जो बाइक है या कार है उसमें पेट्रोल की मात्रा अगर एक लीटर है तो कितनी दूर जाएगी, यानी एक लीटर में अगर कोई गाड़ी 20 किलोमीटर जाएगी, यानी ये निश्चित है कि एक लीटर तेल में इस गाड़ी के कार्य करने की क्षमता 20 किलोमीटर की है। यानी एक लीटर ईंधन से जो पेट्रोल है उससे जो ऊर्जा प्राप्त होगी उस ऊर्जा से कोई गाड़ी या बाइक 20 किलोमीटर 10 किलोमीटर अपनी क्षमतावान हिसाब से जितने की उस गाड़ी की क्षमता है उतना वो प्रदर्शन करेगी, कार्य करेगी। जैसे ही ऊर्जा समाप्त हो जाएगी, यानी पेट्रोल या ईंधन समाप्त हो जाएगा, वह गाड़ी वहीं पर रुक जाएगी। तो ये ऊर्जा का हमारे जीवन में उपयोग है, प्रयोग है। अगर हम ऊर्जावान रहेंगे तो कार्य करते रहेंगे। ऊर्जा का अभाव हमें कार्य करने से वंचित कर देता है, रोक देता है। इसका अगर हम बात करें कि ऊर्जा के सबसे बड़े स्रोत क्या हैं, हम कहाँ से ऊर्जा प्राप्त करते हैं, हमारा शरीर या पूरे ये जो ब्रह्मांड है, जगत आप देखें, धरती है, इसमें ऊर्जा के स्रोत क्या है, कहाँ से ऊर्जा मिलती है, तो आप पाएंगे बच्चों कि सबसे बड़ा जो स्रोत है हमारे इस धरती का वह सूर्य है। सूर्य से हमें सर्वाधिक मात्रा में ऊर्जा प्राप्त होती है। दिन के समय आप देखें बहुत सारे कार्य हम करते हैं, सूर्य से ऊर्जा प्राप्त करते हैं और उस ऊर्जा को हम कार्य में परिवर्तित करते हैं।
अगर हमें अपने शरीर की हम बात करें तो भोजन, हम भोजन से, पानी से ऊर्जा प्राप्त करते हैं। जैसे आप कभी थक जाएं, प्यास लगी हो, अब काम करते हुए आपसे नहीं बनेगा, तब तो आपको पानी चाहिए होगा। ऐसे ही जब और थकते हैं तो भूख लगती है, तो हमें खाना की आवश्यकता होती है। तो जो खाना हम खाते हैं वो जो हमारे पेट में जाता है बच्चों खाने के पश्चात, तो वहाँ वह खाना जो है रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है। जब भोजन उसको पेट पचाता है भोजन को, तो वहाँ रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होता है और उस ऊर्जा से हमें अंदर से कार्य करने की क्षमता मिलती है। हम फिर से तरोताज़ा हो जाते हैं, ऊर्जावान होते हैं और पुनः कार्य करने लग जाते हैं। तो ये ऊर्जा जो है हमारे जीवन में अति आवश्यक है। अगर ऊर्जा है तभी हम आप यहाँ पे जीवित हैं। अभी मैं आपसे जो बातचीत कर रहा हूँ, इस बातचीत के पीछे भी मेरे शरीर में जो ऊर्जा है जितनी, उस हिसाब से मैं आपसे बातचीत कर रहा हूँ। अगर मेरे शरीर में ऊर्जा नहीं होती है, ऊर्जा का अभाव होता कि मैं बोल भी ना पाऊँ, तो वहाँ पे मैं ये कार्य न कर पा रहा था। अक्सर आप अपने आप को पाएंगे जब बीमार होते हैं तो शरीर को हिलाने डुलाने में या खटी या बेड से उठ के चलने में, इवन बोलने में भी आपको तकलीफ होती है। क्या होता है उस समय कि शरीर में वांछित ऊर्जा जो होनी चाहिए उसका अभाव होता है। तो ऊर्जाहीन होते हैं तो कार्य करने में अक्षम होते हैं, ऊर्जावान होते हैं तो कार्य करने में सक्षम होते हैं। तो यह सक्षमता दिखाती है कि हमारे शरीर में ऊर्जा की कितनी मात्रा है, यानी ऊर्जा की मात्रा और कार्य करने की क्षमता दोनों बराबर ही चलती हैं। या यूं कहें कि कार्य और ऊर्जा आपस में एक बहुत गहरा संबंध रखते हैं तो गलत नहीं है। कार्य और ऊर्जा एक दूसरे से गहरे संबंध संबंध रखते हैं और कहीं कहीं दोनों एक ही हो जाते हैं, कार्य और ऊर्जा बराबर ही चलते हैं। आइए अब आगे चलते हैं बच्चों। अब आप जानने का प्रयास करते हैं कि ऊर्जा के प्रकार कितने हैं। आपके स्क्रीन पे दिख रहा होगा, जैसे पहला लिखा है गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा, उष्मीय ऊर्जा, ऐसे ही आता है तापीय ऊर्जा, परमाणविक ऊर्जा और बहुत सारे ऊर्जा के प्रकार हैं। इसमें कुछ के उदाहरण यहाँ पर लिखे गए हैं। तो अभी हम इसमें जो प्रथम दो ऊर्जा के प्रकार लिखे हैं, गतिज ऊर्जा और स्थिति ऊर्जा, इन दोनों के विषय में हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं। अभी आपके सामने जो स्क्रीन है बच्चों उसे देखें जरा। आप देखेंगे कि एक चित्र में कार चल रही है तेज गति से और दूसरे में एक साइकिल सवार जो है अपने साइकिल को चला रहा है, वो भी तेज गति में है। आप देखें दोनों ही चित्रों में गति दिखाई गई है और जैसा कि नाम भी है गतिज ऊर्जा, तो गतिज शब्द का अर्थ ही हो गया गति से उत्पन्न। गतिज शब्द का अर्थ हो गया गति से उत्पन्न। क्या उत्पन्न? आगे है ऊर्जा, यानी गति से उत्पन्न ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। यानी कोई भी वस्तु जो गतिमान अवस्था में है, गतिशील है, उसमें उस गति के कारण एक ऊर्जा उत्पन्न होती है जिसे गतिज ऊर्जा कहते हैं। यानी कोई भी वस्तु हो इस संसार में, हम आप हैं, हम आप चलते हैं, हाथ पैर अभी हिलाते हैं, दौड़ते हैं, भागते हैं, कोई वस्तु गिरती है, लुढ़कती है, तो इन सब में उसके लुढ़कने, गिरने, चलने, दौड़ने या इवन जहाज भी उड़ता है तो उसके उड़ने में, उसके उड़ते समय वहाँ पे जब क्रियाशील है, गतिमान अवस्था यानी गति की अवस्था में है, तो वहाँ पे गतिज ऊर्जा उस वस्तु में निहित होती है। और यह यह गतिज ऊर्जा आप कैसे हम जानेंगे, एक उदाहरण देखिएगा। तो अभी आप देखेंगे कि यहाँ पे मैंने एक के दो मार्कर मेरे पास हैं, देख रहे हैं आप। अगर मैं इसको ऐसे एक मार्कर यहाँ स्थिर रखता हूँ और दूसरा मार्कर को यहाँ रखता हूँ। अब इसमें से एक मार्कर को हम, मैं अगर थोड़ा सा पीछे से बल लगाता हूँ तो क्या होगा, यह मार्कर लुढ़कता हुआ आगे जाएगा। आप देखिएगा, आपने देखा क्या हुआ। एक बार फिर से करते हैं। ये दो मार्कर को मैंने यहाँ रखा, एक मार्कर को मैंने यहाँ पे, और आप देखेंगे कि जब यह मार्कर इस दूसरे मार्कर से टकराता है तो यह मार्कर जो पहले से स्थित स्थिर अवस्था में था यह गतिमान हो जाता है। अब इस मार्कर के इसमें टकराने से ऐसा क्या हुआ कि यह मार्कर जो है गतिशील अवस्था में आ गया, यानी कि इसके ऊपर इस मार्कर के द्वारा जिस मार्कर को मैंने पीछे से ऐसे बल लगाया था और इसको एक ऊर्जा प्रदान किया था कि उस ऊर्जा के तहत ये गति गति की अवस्था में आती है और ऐसे लुढ़कते हुए जाके जब इस मार्कर से टकराती है तो इसने क्या किया, यहाँ से अपनी ऊर्जा को इस स्थिर मार्कर में स्थानांतरित कर दिया और इसकी ऊर्जा इसमें स्थानांतरित होने से क्या हुआ कि यह यह जो है मार्कर आपका जो स्थिर अवस्था में है यह भी गतिशील अवस्था में आ जाता है। यानी कि जो यहाँ पर मेरे द्वारा इस एक मार्कर पर कार्य किया गया है, इस मार्कर पे जो मैंने इसे बल लगा के इसको मैंने ढकेला ऐसे, तो इससे जो इस, इस मार्कर में जो ऊर्जा आई, यह ऊर्जा गतिज ऊर्जा, यह आकर इस मार्कर से टकराने के बाद इस मार्कर में स्थानांतरित हो गई और यह यह मार्कर भी जो स्थिर अवस्था में पहले था इससे टकराने के बाद गतिशील अवस्था में आ गया। यानी कि इस वस्तु में, इस मार्कर में गति के कारण एक ऊर्जा थी जिसे गतिज ऊर्जा कहते हैं और इस ऊर्जा का स्थानांतरण इसने इस, इस मार्कर में कर दिया। यानी कोई भी वस्तु जो गतिशील अवस्था में है, उस गतिशील उसमें गति के कारण से उस वस्तु में एक ऊर्जा होती है जिसे हम गतिज ऊर्जा कहते हैं। आइए इसकी परिभाषा देखते हैं। आप देखते हैं इसमें लिखा है कि किसी वस्तु में उसकी गति के कारण निहित ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं। यानी कि वस्तु में जो गति के कारण उत्पन्न होती है ऊर्जा, उसे गतिज ऊर्जा कहा जाता है। आप उदाहरण अपने चित्रों के माध्यम से भी देखा, यहाँ भी लिखा है दौड़ता हुआ व्यक्ति है, बहता पानी है, बहती हवा है आदि। यानी कोई भी वस्तु जो गतिमान या गतिशील अवस्था में है उसमें गतिज ऊर्जा होगी ही, उसके अभाव में वह गतिशील अवस्था में नहीं रह पाएगी। ऐसे समझ लें कि गतिशील है तो उसमें गतिज ऊर्जा होगी। इसका सूत्र, अब इसको कैसे ज्ञात करते हैं बच्चों, ज्ञात करने का एक सूत्र है कि गतिज ऊर्जा, इसको हमने ई के लिखा, E for energy, K for kinetic, इसको अंग्रेजी में काइनेटिक एनर्जी कहते हैं और काइनेटिक का नाम है, का अर्थ होता है मोशन, मोशन यानी गतिशील होना। तो E for energy, K for kinetic, तो काइनेटिक एनर्जी गतिज ऊर्जा ई के बराबर हाफ एम वी स्क्वायर, एक बटा दो यानी हाफ, एक बटा दो एम वी स्क्वायर या हाफ एम वी स्क्वायर भी कहते हैं। यहाँ नीचे आप देख सकते हैं दिया हुआ है कि एम का मतलब मास या द्रव्यमान, we for velocity या वेग कहते हैं। यानी आपने नीचे दिखा कि जहां भी जिस वस्तु में गति होगी उसमें गतिज ऊर्जा होगी। यानी गतिज ऊर्जा को ज्ञात करने के लिए मास और वेलोसिटी का होना अनिवार्य है इन दोनों का।
यानी अभी आप देखें इस मार्कर में कुछ मास होगा और इस मार्कर में जो मास था उस मास के बाद मैंने इसमें जो बल लगा के कार्य किया, कार्य ऊर्जा में परिवर्तित हो गया। ऊर्जा में परिवर्तित हुआ तो गतिशील अवस्था में ये आया, गतिशील होने से कारण इसमें गति उत्पन्न हुई जिसे गतिज ऊर्जा आई, और इसने इस गतिज ऊर्जा का ट्रांसफर दूसरे वाले मार्कर में कर दिया, जिसे दूसरी वस्तु भी गतिशील अवस्था में या गतिमान अवस्था में आ गई। अब ये उतनी ही दूर तक आएगी जितनी ऊर्जा का स्थानांतरण इसके द्वारा किया जाएगा। या ऐसे समझें कि अगर एक मार्कर को मैं हटाऊं और इस मार्कर से मैं आपको प्रदर्शित करूं कि यह यह स्केच पेन या मार्कर कितना दूर जा सकता है, जितना मैं इसको बल लगाऊंगा, मेरे बल के द्वारा ये जो कार्य किया जाएगा इस वस्तु पे, तो जितनी ऊर्जा में परिवर्तित होगा उतनी दूर तक मैं जोर से इसे करूंगा तो इस वो टेबल के बाहर चली जाएगी। तो जितना मैंने इसे फोर्स लगाया, बल लगाया, इसको ऊर्जा दी दूसरे भाषा में, तो उतनी ही दूर ये जाएगा। यानी जितनी ऊर्जा इसको मिली उतनी ही दूर तक ये वस्तु लुढ़कते हुए जाएगी। और यही कार्य सारे वस्तुओं पर लागू होता है। मैंने पहले ही कहा था जितनी ऊर्जा होगी उतना ही कार्य किया जाएगा, कार्य की क्षमता भी उतनी ही होगी। तो अभी गतिज ऊर्जा में आपने देखा, आगे इस सूत्र का हम निगमन देखते हैं कि किस प्रकार किया जाएगा। तो आप देखें कि माना m द्रव्यमान की एक वस्तु एक समान वेग से, यहाँ वेग को स्थिर किया गया है एक समान वेग, यानी वेग में परिवर्तन नहीं हो रहा है, और एक समान वेग u से, इसको u से नोट किया गया है, डिनोट किया गया है, गतिशील है। माना इस वस्तु पर बल F जो है विस्थापन की दिशा में, यानी जिस ओर वस्तु जा रही है उस वस्तु उस ओर F बल लगता है, तो वस्तु S दूरी तक जाती है, यानी जितनी रहती है उतना, जितनी एनर्जी है वहां तक वो जाती है, S दूरी तक जाती है। तो किया गया कार्य, चूंकि कार्य की परिभाषा हम जानते हैं W बराबर एफ एस, F जहां बल है और S जो है डिस्प्लेसमेंट को दिखाता है, विस्थापन को दिखाता है, यानी बल गुणे विस्थापन, कार्य बराबर बल गुणे विस्थापन होता है। यहाँ एक और हम जानते हैं बल की परिभाषा से कि बल बराबर क्या होता है, mass into acceleration, M A, M for mass, A for acceleration, त्वरण कहते हैं, यानी द्रव्यमान गुणे त्वरण जो होता है ऐसा गुणनफल वो बल होता है। और गति के एक नियम या सूत्र के अनुसार हम देखें तो v square minus U square बराबर टू ए एस। यहाँ v जो है वेलोसिटी हम जानते हैं और u जो है उस वस्तु का इनिशियल वेलोसिटी है, प्रारंभिक वेग, शुरुआत का, सबसे स्टार्टिंग में उस वस्तु का जो जो गतिशील है उसका प्रारंभिक अवस्था में कितना वेग था वो u इसको दिखाता है। और a बराबर एक्सीलरेशन, त्वरण हमें देखा अभी, और s का मतलब डिस्प्लेसमेंट। तो यहाँ पर आप देखेंगे अगर s का मान निकालें तो v square minus U square बटा में two A upon two A हो जाएगा, यानी तिर्यक गुणा करते हैं इसको, पक्षांतर करेंगे तो वहाँ पे टू ए हो जाएगा। अब एफ एस, एफ और एस के जो मान हमें प्राप्त हुए हैं, यहाँ पर एस का मान प्राप्त हो गया, ऊपर एफ का मान प्राप्त हो गया हमें, तो इस मान को हम W बराबर एफ एस जो सूत्र हमने ऊपर देखा कार्य का उसमें रख देंगे, एफ का मान और एस का मान। और मैंने वहाँ पर रखा तो देखा, आप देखें कि W बराबर एम ए, चूंकि एफ का मान है, गुणे V square minus U square upon two A, ये वहाँ पे मैंने रख दिया जो एफ एस का फार्मूला है उसमें। अब इसको आप सरल करेंगे तो आप पाएंगे कि W बराबर one by two M V square minus U square होगा। यह फार्मूला पाएंगे one by two M V square minus U square. अब यहाँ पर अगर वस्तु का जो प्रारंभिक वेग u है उसको हम जीरो मान लें, यानी u बराबर जीरो कर दे तो हमें क्या मिलेगा? आगे आगे अगले वाले चित्र में देखें तो हम पाएंगे कि v square minus zero हो जाएगा, चूंकि u को हमने जीरो मान लिया, प्रारंभिक अवस्था में वस्तु स्थिर अवस्था में होती है तो u बराबर जीरो हो गया। तो यहाँ पाएंगे w बराबर हाफ एम वी स्क्वायर। अब चूंकि कार्य जो है ऊर्जा के बराबर ही होता है, यानी किया गया कार्य जो है वस्तु की गतिज ऊर्जा के बराबर, गतिज ऊर्जा जो परिवर्तन आता है उसके बराबर होता है। तो m, तो आप पाएंगे कि m द्रव्यमान की जो वस्तु है जो एक समान वेग v से गतिशील होती है, उस वस्तु की गतिज ऊर्जा जो है यानी काइनेटिक एनर्जी, आप देखेंगे सूत्र दिया है one upon two M V square या हाफ एम वी स्क्वायर इसको बोलते हैं, यानी द्रव्यमान गुणे वेग का स्क्वायर या वेग का वर्ग, ये का गुणनफल जो होगा एक बटा दो एम वी स्क्वायर, वो किसी वस्तु की गतिज ऊर्जा होगी। अब आइए देखते हैं कि गतिज ऊर्जा और किन बातों पर निर्भर करती है। अगले चित्र में चलते हैं। आइए अब देखते हैं कि गतिज ऊर्जा का मास से या द्रव्यमान से क्या संबंध है। आप बॉक्स में जो लिखा गया बच्चों उसको देखिए कि लिखा है टू ई के बराबर टू एम, यानी कि अगर द्रव्यमान दुगना बढ़ता है, दो गुना बढ़ता है, तो काइनेटिक एनर्जी भी दो गुना बढ़ती है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, बराबर में चल रहा है कि दोगुना मास बढ़ा तो दोगुना गतिज ऊर्जा ही बढ़ा, चार गुना मास बढ़ा या द्रव्यमान बढ़ा तो काइनेटिक एनर्जी भी चार गुना बढ़ गई। वहीं आप देखेंगे वेलोसिटी के संदर्भ में तो वेलोसिटी दुगुनी बढ़ती थी तो काइनेटिक एनर्जी चार गुना बढ़ती थी, तीन गुना बढ़ता था तो नौ गुना, चार गुना बढ़ता था तो सोलह गुना बढ़ता था। तो अब देखें दोनों में फर्क है कि मास और वेलोसिटी में क्या संबंध है गतिज ऊर्जा का। तो अब देखें कि इस प्रकार देखा आपने गतिज ऊर्जा का जो मान है वो वस्तु के द्रव्यमान और वेग दोनों पर निर्भर करता है। अब आगे इसको हम एक प्रश्न या अभ्यास के माध्यम से देखते हैं कि कैसे हम ज्ञात करेंगे किसी वस्तु में कितनी गतिज ऊर्जा है, इसका हम परिकलन या इसको ज्ञात कैसे करेंगे। अब मान लिया बच्चों कि 15 किलो द्रव्यमान की कोई वस्तु है जो कि 4 मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से के एक समान वेग से गतिशील है, यानी उसकी स्पीड जो दी गई है 4 मीटर प्रति सेकंड है और वस्तु का जो द्रव्यमान है वो 15 किलोग्राम है। तो पूछ रहा है यहाँ पे कि वस्तु की गतिज ऊर्जा कितनी होगी। अगर आपको गतिज ऊर्जा निकालना हो तो कैसे निकालेंगे? तो आप देखिए यहाँ लिखा है कि मास बराबर m से डिनोट किया गया है द्रव्यमान को 15 किलोग्राम और वस्तु का वेग v जो है 4 मीटर प्रति सेकेंड। तो गतिज ऊर्जा का जो सूत्र हमको पता है, यहाँ लिखा आप देखेंगे स्क्रीन पे कि ई के यानी एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी जो है बराबर हाफ एम वी स्क्वायर, एक बटा दो एम वी स्क्वायर। तो यहाँ पे उन मान को यहाँ रख देंगे हम, एम के जगह पे 15 और we square यानी कि 4 का स्क्वायर, तो 4 का स्क्वायर माने 4 गुणे 4, मैंने यहाँ पे यही लिखा है एक बटा दो गुणे पंद्रह गुणे चार गुणे चार एम वी स्क्वायर। अब इसको जब आप सरल करेंगे तो आपको 120 जूल ये उत्तर प्राप्त होता है, यानी वस्तु की जो गतिज ऊर्जा है वो 120 जूल के बराबर है। आप जानते हैं ऊर्जा का मात्रक जूल होता है और कार्य का मात्रक भी जूल होता है। मैंने पहले कहा था कार्य ऊर्जा बराबर होते हैं और कार्य ही ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है। तो यहाँ 120 जूल जो आ रहा है यह उस ऊर्जा की मात्रा है जो दिए गए प्रश्न में वस्तु के द्रव्यमान और वेलोसिटी जो 4 मीटर प्रति सेकंड दी गई है, इस हिसाब से एक वस्तु जो गतिशील है उस गतिशील वस्तु का की गतिज ऊर्जा दिए गए मान के अनुसार 120 जूल होगी।
तो बच्चों, इस प्रकार आपने देखा कि गतिज ऊर्जा किसे कहते हैं और इसके कैसे इसको हम ज्ञात कर सकते हैं। आगे चलते हैं बच्चों और दूसरी एक ऊर्जा देखते हैं जिसे स्थितिज ऊर्जा या पोटेंशियल एनर्जी भी कहते हैं। अब पोटेंशियल एनर्जी या स्थितिज ऊर्जा किसे कहते हैं? आप इसमें जो चित्र दिया गया है बच्चों, इस चित्र को आप देखें। इसमें पहले चित्र में आप देखेंगे कि एक स्प्रिंग है जिसको कि खींचा जा रहा है। दूसरे में देखेंगे कि एक व्यक्ति तीर धनुष लिया है और तीर को धनुष के कमान पे चढ़ाया हुआ है और खींच के, जिसे तानना कहते हैं, खींचना कहते हैं, तनाव देना, उसने उस पोजीशन में आ गया है। इन दोनों ही अवस्थाओं को देखने से आपको क्या लगता है? आपने ऐसा प्रयोग किया होगा, खेला होगा तीर धनुष से और स्प्रिंग को भी दबा के या खींच के देखा होगा, आप क्या पाएंगे? आइए अगले चित्र में देखते हैं परिभाषा के साथ। इसमें आप देखेंगे कि किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास में परिवर्तन के कारण प्राप्त ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास में परिवर्तन के कारण जो ऊर्जा प्राप्त होती है उसे स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। जैसे रबड़ को खींचना, हथौड़े से कील ठोकना। अभी पहले वाले चित्र में भी आपने देखा था कि स्प्रिंग को खींचा जा रहा था और दूसरे में आपने क्या देखा था, स्प्रिंग को खींचने के साथ साथ जो दूसरा चित्र था आपका, पहले वाले चित्र में आपने देखा कि स्प्रिंग को खींचा जा रहा था और एक तीर धनुष है। यहाँ भी आप देखेंगे कि तीर को खींचा जा रहा है और स्प्रिंग को खींचा जा रहा है। आपने देखा जैसे इस स्प्रिंग को छोड़ेंगे तो स्प्रिंग वापस अपनी पुराने वाली अवस्था में आ जाएगी और इस अगर तीर धनुष में अगर हाथ से छोड़ा तीर को तो तीर आगे चला जाएगा। ठीक वैसे ही अब इस चित्र में देखें, जैसे एक, एक हथौड़ी को ऊपर उठाया गया है, जितना ऊपर उठेगा वह हथौड़ी उतनी ही स्थिति ऊर्जा उस हथौड़ी में आ जाएगी और जैसे ही वो वहाँ से नीचे आएगा, वो कील पे ठोकेगा तो कील नीचे अंदर धंस जाती है। ये आपने कार्य किया होगा। दूसरे में जो रबड़ खींच रहा है, कि रबड़ खींच के दिखाया जा रहा है आपको, रबड़ को जब वहाँ से छोड़ेंगे हम तो रबड़ वापस अपनी अवस्था में आ जाता है और रबड़ पे कागज़ लगा के यह कार्य आप लोगों ने खूब खेल खेला होगा। वह इसी सिद्धांत पे काम करता है कि जब से ही आपने रबड़ को खींचा, उसकी उसके आकार में या विन्यास में आपने एक परिवर्तन किया और उस परिवर्तन से उसमें एक ऊर्जा आ गई और उस ऊर्जा से क्या होता है कि वह रबड़ कार्य करने के लिए तैयार हो जाता है। तो अगर उस पर कागज़ आप लगा के छोड़ते हैं तो कागज़ खींची गई रबड़ में जितनी ऊर्जा होगी उतनी दूर तक वो चली जाती है। इस परिभाषा का अर्थ है कि किसी वस्तु द्वारा उसकी स्थिति या विन्यास में परिवर्तन के कारण प्राप्त ऊर्जा को स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। या विन्यास में परिवर्तन आप देख सकते हैं कि रबड़ को खींचना, स्प्रिंग को खींचना, तीर धनुष में तीर को खींचना, हथौड़ी को ऊपर उठाना। तो इन उदाहरणों से आपने देखा। अब आइए इसको एक बार हम भी करके सामने से देखते हैं। अभी ये देखें, ये जो मार्कर है आपके सामने ऐसे इसी स्थिति में पड़े हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जमीन फर्श पे है, यहाँ पर इनकी ऊर्जा कितनी होगी, स्थिति ऊर्जा अभी मान लेते हैं स्थिर है ये, तो जीरो मान लेते हैं। इनका स्थिति ऊर्जा क्या है, जीरो है। अब अगर हम इसको जैसे ऐसे ऊपर उठाया मैंने, मैंने इसको ऐसे ऊपर उठा लिया, ठीक। अब देखिए इसको छोड़ेंगे तो क्या होगा, या और देखें, यही कार्य इसके साथ करते हैं। आपने देखा अभी जब तक ये मार्कर यहाँ पे ऐसे स्थिर पड़े हुए थे, ये कोई आवाज़ नहीं कर रहे थे, हिल नहीं रहे थे। जैसे ही मैं इनको ऐसे उठा के ऊपर ले गया, ऊपर ले जाते ही क्या हुआ, मैंने इस मार्कर पे कार्य किया, इसको ऊपर उठा के ले गया, ठीक। ऊपर उठाने के दौरान मैंने क्या किया, मुख्यतः जो ग्रेविटी है, गुरुत्वीय बल के विपरीत में लेके गया, उल्टे में, अगेंस्ट द ग्रेविटी मैं इसको लेके ऐसे ऊपर जाता हूँ यहाँ तक, और फिर इसको छोड़ता हूँ तो आवाज़ आती है। यहाँ मैं ले गया, अब इसमें एक ऊर्जा उत्पन्न हो गई है, ठीक। यह ऊर्जा कितनी कितनी मात्रा में है, जितना मैं इसको ऊपर उठाऊंगा, इसको और ऊपर आप ले जाएंगे, छोड़ेंगे तो और तेज आवाज आएगा और ये छिटक के और आगे पीछे भी जा सकती है इस ऊर्जा के कारण। तो ये मैंने खींचा, समय तीर से धनुष खींचा, रबड़ को खींचा, इसको भी मैंने उसी तरह इस पर मैंने कार्य किया। तो जैसे मैं इस मार्कर पे कार्य करता हूँ, इसको ऊपर उठाता हूँ, यहाँ लाने पर जितना ऊंचा ले जाता हूँ, मेरे द्वारा किया गया कार्य अब इसमें ऊर्जा के रूप में संचित हो गया है। जैसे जानते हैं किसी ऊर्जा वस्तु में अंदर संचित होती है, अभी ये संचित है, जैसे मैं छोड़ूंगा ये नीचे गिरेगी, और नीचे जब गिरेगी तो देखिए तो एक आवाज़ आती है। यानी ये हम आप सभी जानते हैं कि ऊर्जा का का क्षरण नहीं हो सकता है, ना उत्पन्न किया जा सकता है, यह अपने स्वरूप को बदल देती है। यहाँ पे जो ऊर्जा, जो अभी स्थितिज ऊर्जा है, यहाँ पे स्थिर अवस्था में है, मैंने छोड़ा तो क्या हो गया, ये स्केच पेन आप देखेंगे गति में आ गया, देखिए गति में आ जाता है, और ये गति में आया यानी कि स्थितिज ऊर्जा से गतिज ऊर्जा में इसका रूपांतरण हुआ। अभी जो मैं इसको जैसे ऊपर उठाया, यहाँ पे जो ऊर्जा का मात्रा है, मानक है, जो स्तर है, ये अभी स्थितिज ऊर्जा में है। जैसे मैंने छोड़ा तो आप देखेंगे कि ये इस मार्कर में जो स्थितिज ऊर्जा थी वो गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हुई, जिसकी वजह से गति में आ गया। गति में आया तो इसमें एक ऊर्जा उत्पन्न हो गई। छोड़ते ही जब ग्रेविटी ने इसको खींचा अपनी ओर तो इसमें गति आई, गति से एक ऊर्जा उत्पन्न, गतिज ऊर्जा। अब यह स्थितिज ऊर्जा से गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हुआ, फिर जैसे ही वह जमीन से टकराता है, यह गतिज ऊर्जा टकराने के पश्चात ध्वनि ऊर्जा में बदल गई, और अगर कुछ और एनर्जी इसमें बची हुई तो आगे पीछे भी ये जाएगी। ठीक वही कार्य हम करते हैं जब रबड़ से जब खेलते हैं या स्प्रिंग को जब खींचते हैं या स्प्रिंग को ऐसे दबाइए आप, एक निश्चित समय तक दबेगा और जैसे ही आप छोड़ेंगे झटके से वो बल लगाता है। आप जैसे आपने अपना बल हल्का कम किया वो स्प्रिंग वापस उस अवस्था में आने का प्रयास करता है। यानी जब जब आप दबाते हैं उसके आकार में परिवर्तन करते हैं, जैसे मैंने परिभाषा में अभी अपने हमने देखा था कि वस्तु के विन्यास में परिवर्तन कर दें, कॉन्फ़िगरेशन, यो मैंने दबा दिया, दबाने से क्या हुआ कि स्प्रिंग दब गया, अब उसके अंदर एक ऊर्जा निहित हो गई, जो मैंने कार्य किया ऊर्जा में परिवर्तित हो गया। अभी ये स्थिति ऊर्जा में इसके अंदर है और जैसे ही मैंने अपना बल कम किया एक तरफ से मेरे हाथ को ऐसे झटका देता है स्प्रिंग।
आप ये कार्य घर पे करके देख सकते हैं। तो ये जो स्प्रिंग को मैंने दबाया या इस, इसको मैंने ऊपर उठाया, यही कार्य वहाँ पे हो रहा है। एक स्प्रिंग को खींचिए और फिर छोड़ दीजिए, जैसे कि चित्र में आपने देखा था, वो स्प्रिंग वापस आ जाती है, पुनः अपने मूल अवस्था में आती है। तो खींचने से क्या हुआ, जब विन्यास में मैंने परिवर्तन किया, रबड़ को भी खींच के देखिए, जो रबड़ बैंड होता है उसको खींच के देखें आप, जब आपने खींचा रबड़ बैंड को तो उसमें वो वह फिलहाल एक पोटेंशियल एनर्जी उसके अंदर आ गई, जो मैंने कार्य किया उसके आकार में, आकृति में परिवर्तन कर दिया। इस परिवर्तन से उसमें एक ऊर्जा आ गई जिसको स्थितिज ऊर्जा कहते हैं। और जैसे ही मैंने छोड़ा वो वापस उस अवस्था में आ गई। अभी भी इसमें ऊर्जा है, मगर अभी हम क्या कहेंगे इसको यू, जो पोटेंशियल एनर्जी भी इसकी जीरो मानते हैं, क्योंकि ये स्थिर पड़े हुए हैं। जैसे ही ये एक्टिव होंगे, अपनी ऊर्जा का प्रदर्शन करेंगे, तो वो गतिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा उसमें आ जाएंगी। तो जो भी आप कार्य इसमें करेंगे वो ऊर्जा में परिवर्तित होगा और ऊर्जा में परिवर्तित होने के बाद यह अपने स्वरूप को बदलते हुए चलता चलेगा। जैसे यहाँ से गतिज ऊर्जा में आएगा और फिर ये ध्वनि ऊर्जा में आ जाएगा, और गति और, और ऊर्जा ज़्यादा होगी तो लुढ़कना भी, छटकना शुरू कर। जैसे गेंद देखिए, गेंद ऊपर फेंकिए आप, अभी गेंद आपके हाथ में है, स्थिर अवस्था में है, उसको आपने बल लगा के ऊपर फेंका, यानी जब आप हाथ खींच के पीछे ले जाते हैं और फिर गेंद को फेंकते हैं तो आपने क्या किया, गेंद पे बल लगाया, यानी गेंद पे कुछ कार्य किया। तो जितना बल लगाए आप, जितना कार्य किया, वह उतनी ऊर्जा हमने उस गेंद को दे दी। अब उतनी ऊंचाई तक गेंद ऊपर जाएगी और ऊपर जाते जाते एक ऐसा बिंदु आएगा जहां पे गेंद एकदम रुक जाएगी। यानी आपके हाथ में जब वो थी तो स्थिति ऊर्जा वहाँ स्थिर थी, आपने उसको ऊपर फेंका, गतिज ऊर्जा में चेंज हुआ, और ऊपर जब गतिज ऊर्जा में जा करके जब गेंद एक जगह ऐसे रुक जाती है, तुरंत ऐसे रुकेगी, वहाँ फिर स्थिति ऊर्जा आई, और जहाँ पे एनर्जी, यहाँ पे यूँ कहें कि एनर्जी अब काइनेटिक एनर्जी स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। अब यहाँ से गेंद नीचे गिरती है, तो जैसे फिर नीचे गिरना शुरू करेगी तो ये स्थितिज ऊर्जा पुनः गतिज ऊर्जा में आना स्टार्ट कर देगी, और जैसे जैसे नीचे आते चलेगी गतिज ऊर्जा का मान बढ़ते चलेगा और पोटेंशियल एनर्जी या स्थितिज ऊर्जा का मान घटते चलेगा। इसको हम लोग एक चित्र के माध्यम से भी समझ सकते हैं। आइए देखते हैं। अब यहाँ देखें, आप देख सकते हैं कि गति स्थिति ऊर्जा को, जिसको ई और ई और पी लिखा है, ई पी अर्थात हो गया एनर्जी और पी फॉर पोटेंशियल एनर्जी। तो पोटेंशियल एनर्जी बराबर एम जी एच, यह सूत्र है पोटेंशियल एनर्जी को ज्ञात करने का। तो आइए देखते हैं यहाँ पे क्या है। एम बराबर, जैसे मैंने देखा अभी हमने देखा, एम को द्रव्यमान या मास कहते हैं, जी को गुरुत्वीय त्वरण कहते हैं जी, और एच जो है वो ऊंचाई है। आप चित्र में देख रहे हैं कि एक बॉक्स नीचे रखा गया धरती पर, वो फर्श है धरती, उस पर एक बॉक्स रखा गया है और उस बॉक्स को एच ऊंचाई तक उठाया गया है। तो जो मैं अभी मैंने जो दिखाया था उदाहरण को, मैंने स्केच पेन को या मार्कर के ऊपर उठाया था, वैसे ही इस बॉक्स को ऊपर एच ऊंचाई तक ले जाया गया है। तो एम द्रव्यमान के बॉक्स को धरती से एच ऊंचाई तक उठाया गया है। ऐसा करने में एफ बल की आवश्यकता होती है, और जो बल मैंने उस पर लगाया या जो मैंने कार्य उस बॉक्स पे या इस मार्कर पे अभी आपने देखा था मैंने किया, तो वस्तु को उठाने में जो जरूरी बल है वो वस्तु के भार के बराबर है, अर्थात mg, यानी जो जितना वस्तु का भार होगा उतना बल लगा के हम उसको ऊपर उठाते हैं। अब इस वस्तु में इस पर किए गए कार्य, जो मैंने कार्य किया है, यानी उस बॉक्स को जो ऊपर उठाया गया है, जो कार्य किया गया, वह जो है उस वस्तु में जो ऊर्जा निहित हो गई, उठाने से ऊपर ले जाने से जो उसमें ऊर्जा संरक्षित हो गई, ऊर्जा निहित हो गई, वह कार्य और उस ऊर्जा दोनों का मान बराबर है। तो माना गुरुत्वीय बल के विरुद्ध किया गया कार्य W है, तो किया गया कार्य कितना होगा? तो W बराबर बल गुणे विस्थापन हम जानते हैं F इंटू एस। अब यहाँ पर F बराबर mg भी हमें पता है कि m मास और g acceleration due to gravity यहाँ पे आ गया g, और विस्थापन S बराबर h है, अतः W बराबर हो जाएगा, यहाँ पे F और S का मान यहाँ पे रख देंगे। तो F का मान mg हमने रख दिया F की जगह पर mg, और S का मान h है, विस्थापन है, चूंकि h ऊंचाई तक उठाया गया था तो हमने h रख दिया, तो W बराबर हो गया mgh। चूंकि कार्य और ऊर्जा बराबर है, मैंने जितना कार्य किया था वो ऊर्जा में चेंज हो जाता है, तो वह जो ऊपर उठा हुआ बॉक्स है उसकी स्थितिज ऊर्जा जो है पोटेंशियल एनर्जी mgh होगी। यानी कि वस्तु की या किसी भी वस्तु की स्थितिज ऊर्जा जो है पोटेंशियल एनर्जी mgh होती है। इस सूत्र से हम किसी भी वस्तु में mgh किसी वस्तु में स्थितिज ऊर्जा का को ज्ञात कर सकते हैं, उसका परिकलन कर सकते हैं। आगे चित्र में देखते हैं कि आप यहाँ देखें कि गेंद को ऊपर उठाया गया है, तो नीचे से जब ऊपर उसको उठाया गया वो दूरी है, दूरी को दिखा रहा है, और ऊपर जहाँ तीर का बिंदु है आप पढ़ रहे होंगे लिखा है कि अधिकतम स्थितिज ऊर्जा जब ऊपर जाती है वो गेंद वहाँ पर रुकती है, उस वक्त सबसे अधिक स्थितिज ऊर्जा उसमें होती है, और जितना ऊपर जाएगी उतना ही स्थितिज ऊर्जा का मान बढ़ता चलेगा। इस बात का ध्यान रखेंगे बच्चों कि जितनी ही ऊंचाई पे आप वस्तु को ले जाएंगे उतना ही मान उसका अधिक हो जाएगा स्थितिज ऊर्जा का। अब वहाँ पे वस्तु स्थिति ऊर्जा ऊर्जा में है, अब वहाँ से वो नीचे गिरती है, तो नीचे गिरने के दौरान क्या आएगा, नीचे गिरने मतलब हुआ अब वस्तु में गति आ रही है, तो गति के कारण क्या उत्पन्न होता है, गतिज ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो स्थितिज ऊर्जा का यहाँ पर गतिज ऊर्जा में स्थानांतरण होता है। अब वो स्थानांतरण जैसे जैसे गेंद नीचे आते चलेगी वह गतिज ऊर्जा का मान अधिक होता चलेगा। अब मैंने मतलब कि नीचे आने में उसकी गति और बढ़ेगी और बढ़ेगी, और जैसे जैसे गति बढ़ते चलेगी तो गति बढ़ेगी तो गतिज ऊर्जा का मान भी बढ़ेगा। जैसे हम जानते हैं कि गति से ही उत्पन्न ऊर्जा को गतिज ऊर्जा कहते हैं, तो जितनी अधिक गति होगी उसमें उतना ही अधिक ऊर्जा होगा। तो गतिज ऊर्जा का मान नीचे आते आते अधिकतम होता चलेगा, और ठीक फर्श पे या धरती पे टकराने से ठीक पहले थोड़ा सा मान ले एक इंच या एक सेंटीमीटर पहले मान लेते हैं, तो उस वक्त अधिकतम गतिज ऊर्जा उस वस्तु या बॉल में होती है। यानी जब आपने ऊपर फेंका था तो उस वक्त फेंकने के समय जो सबसे नीचे सबसे अधिक गतिज ऊर्जा थी वो ऊपर गई, धीरे धीरे कम हुई, और जहाँ पर गेंद ऊपर जाके रुकती है तो अधिकतम स्थिति ऊर्जा वहाँ पे होती है, और फिर वहाँ से वो गेंद नीचे गिरती है तो स्थिति ऊर्जा का मान धीरे धीरे कम होता है, वस्तु में गति बढ़ती चलती है और गतिज ऊर्जा का मान अधिक होता है, और गतिज ऊर्जा का मान बढ़ते बढ़ते वस्तु वापस धरती पे आ जाती है। जैसा कि मैंने आपको करके भी दिखाया था कि जब मैंने मार्कर को मैं ऊपर उठाया तो जब जितना ऊपर मैं खींच के ले गया उतना ही जब वहाँ पर रुक गया मैं, एक स्तर पर जब मैं रुकता हूँ तो वहाँ पे उतनी स्थित ऊर्जा उसमें निहित हो गई। अब जब मैं छोड़ूंगा तो उसी हिसाब से, उसी ऊर्जा से वो धीरे धीरे नीचे गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होते हुए आते आते रहेगी और इस आने के क्रम में, नीचे आने के क्रम में स्थितिज ऊर्जा का मान कम होता चलेगा क्रमशः और गतिज ऊर्जा का मान क्रमशः बढ़ते चलेगा। आइए एक और चित्र के माध्यम से इसको समझते हैं कि कैसे स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है। यहाँ देखेंगे चित्र में कि एक बच्ची जो है अपने हाथ में गेंद ली हुई है। एक चित्र में आप देखेंगे पहले वाले में कि बच्ची ने हाथ में गेंद लिया है, ऊंचाई पे वो खड़ी है, और दूसरे में देखेंगे उसने गेंद को छोड़ दिया। तो वही बात जैसे मैंने अभी दिखाया था मार्कर को छोड़ के, वही कार्य यहाँ किया जा रहा है। तो जैसे उसने गेंद को छोड़ा और गेंद नीचे गिरने लगी, तो अभी जब तक वो गेंद को उस बच्ची ने पकड़ा हुआ है, इस चित्र में आप देखेंगे वहाँ पे स्थितिज ऊर्जा का मान अधिकतम है। उस ऊंचाई तक, जिस उतनी ऊंचाई पे वो बच्ची खड़ी है और जहाँ पे जो नीचे फर्श बना हुआ है, एक लकीर खींचा गया, उस फर्श को देखें तो उतनी ऊंचाई तक जो खींच के उसको ले जाया गया है, वह कार्य उस पर, उस गेंद पर किया गया है। तो उस ऊंचाई पर ले जाया गया, वहाँ स्थितिज ऊर्जा में अब उस वस्तु में क्या है, ऊर्जा निहित हो गई है। अब वहाँ से उस गेंद को जब वो छोड़ेगी तो गेंद नीचे आएगी और जैसे जैसे नीचे आएगी गेंद, उसकी गतिज ऊर्जा का मान बढ़ते चलेगा, जिससे स्थितिज ऊर्जा का मान कम होते चलेगा। तो यहाँ पाएंगे कि एक समय जो वस्तु स्थितिज ऊर्जा में थी या स्थिर अवस्था में थी, गतिमान होते ही उसमें गतिज ऊर्जा आ गई, यानी स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो गई। आगे देखें ऐसे ही एक उदाहरण के रूप में, एक कार जो है एक पहाड़ जैसे आकृति के ऊपर स्थिर है। एक एरो बनाया गया है चढ़ने के समय, एक एरो बनाया गया है उतरने की ओर से। तो जब कार उस पे, उस सबसे ऊपरी शीर्ष बिंदु पे चढ़ रही होगी बच्चों, तो सबसे निचले स्थान पे उसमें गतिज ऊर्जा सबसे अधिक होगी। और जैसे जैसे वो कार ऊपर चढ़ती चली गई होगी, धीरे धीरे ऊपर चलती चली गई होगी, वैसे वैसे गतिज ऊर्जा का मान कम होता गया होगा। गतिज ऊर्जा का मान कम हुआ तो क्या अर्थ हुआ कि उसकी गति कम होती चली गई, धीरे होती गई। और धीरे होते होते वो उस शीर्ष बिंदु पे ऊपर जाके रुक गई। रुकते ही क्या हुआ वहां पे कि स्थितिज ऊर्जा का मान सब सबसे अधिक हो गया, यानी कि अब वो कार सबसे अधिक होने का मतलब कार वहां पे रुक गई है। अब आप देखते हैं कि अब जब रुकी हुई जो अवस्था में कार है, जैसे ये लुढ़कना शुरू करेगी शीर्ष बिंदु से, तो वहां क्या होगा कि जैसे जैसे वो लुढ़कते हुए आएगी, स्थितिज ऊर्जा का मान कम होते चलेगा, जो अभी सबसे अधिक था, अधिकतम था, और कार के गति में आते ही वो कम होने लगेगा। और जैसे जैसे कार नीचे आते चलेगी, स्थितिज ऊर्जा का मान कम होते चलेगा और गतिज ऊर्जा का मान बढ़ते चलेगा। तो गतिज ऊर्जा का मान बढ़ते चलेगा का अर्थ हो गया कि वह कार में गति बढ़ते चलेगी। आप सबने साइकिल चलाया होगा तो देखा होगा कि जब ढलान या ऊंचाई से नीचे की ओर साइकिल को लेकर चलते हैं किसी ढलान पे, सड़क पे, तो आप पाएंगे जैसे जैसे नीचे आते हैं स्पीड बढ़ते चलती है। और एक जगह आप अपने आप को जब ऊंचाई पे होंगे तो वहाँ गति सबसे कम होगी, मगर जैसे ही नीचे लुढ़कना शुरू करते हैं, नीचे चलना शुरू करते हैं, आपकी साइकिल नीचे आती है तो आपके साइकिल की गति बढ़ते, जैसे जैसे नीचे आते हैं वैसे वैसे बढ़ते चलती है, यानी गतिज ऊर्जा बढ़ रही है और स्थितिज ऊर्जा का मान कम होते चल रहा है। इस चित्र में यही समझाने का प्रयास किया गया है कि किस तरह से गतिज स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित होती है।
आइए अब एक सवाल के माध्यम से जानने का प्रयास करते हैं बच्चों कि किस प्रकार से एक वस्तु में जो स्थिति ऊर्जा है उसका मान हम कैसे ज्ञात करेंगे। तो आप देख रहे हैं इस सवाल में लिखा गया है कि 10 किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु को धरती से 6 मीटर की ऊंचाई तक उठाया गया है। इस वस्तु में विद्यमान ऊर्जा का परिकलन करें, यानी कि जो ऊर्जा इस वस्तु में आई है उठाने के पश्चात उसको ज्ञात करें। यहाँ जी का मान दिया गया है 9.8 मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर, वो S2 के जगह स्क्वायर उसको समझा जाए, स्क्वायर है। तो वस्तु का द्रव्यमान कितना है, m बराबर 10 किलोग्राम। विस्थापन यानी ऊंचाई, कितनी ऊंचाई तक उठाया गया है, 6 मीटर उठाया गया है, और g का मान दिया गया है 9.8 point eight into M upon S square. तो स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या होता है, एम जी एच, यानी M into G into H. यहाँ नीचे देखें ठीक उसी तरह गुणा किया गया है, 10 गुणे नौ दशमलव आठ गुणे छः, इन मान को वहाँ पर रखा, गुणा किया तो उत्तर प्राप्त होता है 588 जूल। चूंकि ऊर्जा का मात्रक में बताया जूल होता है, तो यहाँ हम पाएंगे कि यहाँ पे उस वस्तु में जो 10 किलोग्राम की वस्तु को 6 मीटर अगर हम ऊपर उठाते हैं तो वहाँ पे 588 जूल जो है स्थितिज ऊर्जा उस वस्तु में आ जाती है। इस प्रकार से आप अपने घर पर भी यह कार्य करके देख सकते हैं कि किसी भी वस्तु में कितनी स्थितिज ऊर्जा मौजूद है, विद्यमान है, इसका आकलन आप सरलता से कर सकते हैं। बच्चों आपको सूत्र पता है, आप गतिज ऊर्जा का भी मान ज्ञात कर सकते हैं सरलता से। तो देखा आपने बच्चों कि गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा किसे कहते हैं, और यह दोनों ही ऊर्जा जिसको हम कहते हैं उसके दो प्रकार हैं, विभिन्न प्रकारों में से इसके दो प्रकार हैं। तो गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा जो है दो प्रकार हैं, और ये सदैव हमारे साथ साथ रहते हैं। यानी जब हम स्थिर अवस्था में हैं तो स्थितिज ऊर्जा है, हम गतिशील होते हैं, चलते हैं, दौड़ते हैं तो हम गतिशील या गतिज ऊर्जा हमारे अंदर आ जाती है। तो कोई भी वस्तु जो गतिशील अवस्था में है आप सीधे समझ लें उसमें गतिज ऊर्जा है, और कोई भी वस्तु स्थिर है, स्थिर अवस्था में है तो उसमें स्थितिज ऊर्जा है। अब स्थितिज ऊर्जा को भी आपने देखा कि किसी वस्तु के जो है आकार में जब परिवर्तन कर देते हैं उस वस्तु में तो उसमें एक स्थितिज ऊर्जा आ जाती है। उसके स्थान में परिवर्तन करते हैं तो उसमें स्थितिज ऊर्जा आ जाती है। जैसे कि रबड़ को खींचना या किसी बॉक्स गेंद को ऊपर उठाना और फिर छोड़ देना तो स्थितिज ऊर्जा आ जाती है। आपने सवाल और प्रश्न अभ्यास दोनों करके देख लिया। आप अपने घर पर भी बच्चों इस प्रकार से कुछ वस्तुओं के द्रव्यमान या को लेकर के, भार को लेकर के देखिएगा और ज्ञात करिएगा कि स्थितिज ऊर्जा और गतिज ऊर्जा कैसे ज्ञात करेंगे, व्यवहारिक रूप से करके देखें और इनका मान कितना होता है। उम्मीद है कि आपको यह सत्र अच्छा हो लगा होगा और ऊर्जा, गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा, इन तीनों की अवधारणाएं आप स्पष्ट कर चुके होंगे। धन्यवाद।